नमस्कार मित्रों, अधिकांश प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रशासनिक शब्दों के अर्थ पूछे जाते हैं, कभी हिंदी से इंग्लिश में और कभी इंग्लिश से हिंदी में। आज हम इंग्लिश के शब्दों को हिंदी में जानेंगे कि उन्हें क्या कहते हैं। इन प्रशासनिक शब्दों का किसी भी बड़ी जॉब में बहुत महत्व होता है, इसी कारण ये शब्द पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एबंडनमेंट। एबंडनमेंट का अर्थ होता है परित्याग। एब्डिकेशन। एब्डिकेशन का अर्थ होता है पद त्याग। एब्डिकेशन पद त्याग। एबडक्शन। एबडक्शन का अर्थ होता है अपहरण। एबनॉर्मल इंक्रीज, इसका क्या अर्थ होता है? असामान्य वृद्धि। एबोलिशन। एबोलिशन का अर्थ होता है उन्मूलन या समाप्ति। एब्रिज। एब्रिज एक ऐसा शब्द है, इसके कई अर्थ होते हैं। एब्रिज का अर्थ होता है कम करना, जैसे शक्ति, या संक्षिप्त करना, जैसे कि रिपोर्ट, जैसे हम कह सकते हैं संक्षिप्त रिपोर्ट। अगला शब्द है एब्सकॉन्डर। इसका अर्थ होता है जो व्यक्ति फरार हो गया हो उसके लिए कहा जाता है एब्सकॉन्डर, तो कहेंगे फरारी या फरार। अगला शब्द एब्जॉल्व। एब्जॉल्व का अर्थ होता है विमुक्त करना। एबंडेंस। एबंडेंस का अर्थ होता है प्रचुरता, मतलब बहुत अधिक होना कोई चीज़, उसे हम प्रचुरता कहते हैं। एकेडमिक रिकॉर्ड। एकेडमिक रिकॉर्ड का अर्थ होता है शैक्षिक रिकॉर्ड, शिक्षा से संबंधित रिकॉर्ड। एकेडमिशियन। एकेडमिशियन का अर्थ होता है विद्वान या अकादमिक सदस्य। एक्सीडेंटल फ्रीक्वेंसी या एक्सीडेंट फ्रीक्वेंसी, इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है दुर्घटना आवृत्ति, मतलब कितनी बार, आवृत्ति का मतलब होता है कितनी बार कोई घटना घटी, आवृत्ति बार बार, तो दुर्घटना आवृत्ति। अगला शब्द एक्सीडेंटल एरर। तो यहाँ एक्सीडेंट से मतलब दुर्घटना से नहीं होता, एक्सीडेंटल एरर का मतलब होता है आकस्मिक त्रुटि, मतलब अचानक आपसे कोई गलती हो जाए, आकस्मिक त्रुटि। अकॉर्डेंस। अकॉर्डेंस का अर्थ होता है अनुरूपता या संगति। एक्यूमुलेशन। एक्यूमुलेशन का अर्थ है संचय या संचयन। एक्यूरेटली। एक्यूरेटली का अर्थ है यथार्थता या यथार्थ रूप से, मतलब कोई चीज़ सही होती है उसके हम सामान्य रूप से कहते हैं एक्यूरेटली करना या एक्यूरेटली की गई है, मतलब सही की गई है, तो यथार्थ था। एसिड टेस्ट। एसिड टेस्ट का अर्थ होता है अग्नि परीक्षा या कसौटी। Ad hoc claim. Ad hoc claim का अर्थ होता है तदर्थ दावा। एडहॉक बेनिफिट तदर्थ हित लाभ। एडिशनल फंड। एडिशनल फंड का अर्थ होता है अतिरिक्त निधि। Address of welcome, address of welcome का अर्थ होता है अभिनंदन पत्र। एडिक्वेसी पर्याप्तता। एडियरेंस, एडियरेंस का अर्थ होता है अनुवर्तन। एडेसिव आसंजक, एडेसिव वैसे चिपकने वाला कोई चीज़ होती है उसे हम एडेसिव कहते हैं, तो आसंजक। एडजर्न स्थगित करना। एडजुडिकेट न्याय निर्णय करना, एडजुडिकेट। आशा है आप इन शब्दों को अच्छी तरह याद रखेंगे। यदि परीक्षा में इनमें से कोई शब्द पूछे जाते हैं तो आपकी गलतियां नहीं होंगी। किसी भी कंपटीशन के लिए आप तैयारी कर रहे हो, ये शब्दों का ज्ञान होना आपको बहुत ज़रूरी है। देखते रहिए LogicTouch.